स्टूडेंट्स, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन एक सॉल्व करेंगे कलवर्ट का। इसके बाद जो है हमारा सिर्फ एक चैप्टर बचेगा हमारे सिलेबस का, वैल्यूएशन, जिसमें कि थ्योरी भी और न्यूमेरिकल दोनों आता है। तो अभी हम एक कलवर्ट के कंपोनेंट की पहले बात करते हैं। क्या होता है कि बिल्डिंग का एस्टिमेट होता है थोड़ा सा टफ, यानी ये काफ़ी इजी है, लेकिन हम क्या इसे फैमिलियर नहीं है, इसके कंपोनेंट्स या इसके पार्ट्स हमें नहीं मालूम है। बिल्डिंग के हमेशा मालूम है, वाल हो गया, विंडो हो गया, डोर हो गया, वो सारी चीज़ें हमें मालूम रहती हैं तो इजी होता है हमारे लिए। लेकिन यहाँ पर क्या है कि हमारे पास इसके कंपोनेंट्स हमें मालूम नहीं होते हैं। तो इसके लिए चलिए समझ लेते हैं। जैसे ये रोड है, ऊपर से हमें इसमें जो है ये रोड जा रही है, तो इस साइड की जो ये दीवार दिख रही है आपको और इस साइड की जो दीवार है, ये जो है क्या हमारा विंग वाल है। क्यों? क्योंकि इस पे जो है मेनली जो सॉइल का प्रेशर है, इधर मिट्टी भरी हुई है, तो सॉइल के प्रेशर को रोकने के लिए जो होता है यहाँ पर ये विंग वाल कहलाता है। और जहाँ पर ये स्ट्रीम जिधर पानी जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर जो होगा ये क्या कहलाता है हमारा, ये अबटमेंट कहलाता है। ये वाला पोर्शन, ये वाला और इसके इस साइड वाला, इसका मतलब जो पिलर का काम करेगा, एज अ पिलर काम कर रहा है, एज अ पियर काम कर रहा है, जो एज अ कॉलम काम कर रहा है यहाँ पर, जिस पे कि हमारा स्लैब डलना है, ठीक है। तो ये हमारा अबटमेंट होगा और ये विंग वाल होगा। और ऊपर के पोर्शन का जो होता है यहाँ पर हमारा क्या होता है, ये जो रोड के ऊपर वाला पोर्शन होता है वो पैराफिट होता है, और नीचे का वाला वही पोर्शन विंग वाल कहलाता है। तो पैराफिट ऊपर जा कर के जो है हमारा विंग वाल जो है ऊपर जाती है तो पतली हो जाती है, यहाँ पर एक कर्व टाइप में बना रहता है। जैसे हमारा ये हो गया, मान लो ये बाहरी फेस हुआ किसका, विंग वाल का, तो अंदर वाले फेस पे जो है हमारा ये ऐसे जाएगा तो आगे ऊपर चल करके ऐसे और फिर ऐसे होता है। ये पैराफिट इस टाइप में बना हुआ रहता है। आप कहीं कहीं रोड पर भी, रोड में जो बने हुए रहते हैं कलवर्ट, उनमें देखे भी होंगे। तो यहाँ तक का हम अलग निकालेंगे और ऊपर का अलग से निकालेंगे, ठीक है। तो चलिए हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, देखते हैं। एक आरसीसी स्लैब कलवर्ट है, one metre five, one point five metre span है। तो डिटेल एस्टिमेट बनाना है। स्लैब कलवर्ट है डेढ़ मीटर स्पान के लिए, चार मीटर रोडवे का चौड़ाई है। फ्रॉम गिवन ड्राइंग दिया हुआ है हमें। जनरल स्पेसिफिकेशन जो भी है, फाउंडेशन में कंक्रीट एक तीन छः का है और ब्रिक वर्क एक चार का है, आरसीसी एक दो चार का है। Surface of brick masonry shall be cement point pointing करना है, इसमें प्लास्टर नहीं करना है, सीमेंट का पॉइंटिंग करना है एक दो के रेशियो से। Road shall be provided with ten centimetre thick wearing coat, ऊपर में जो है वेयरिंग कोट हमें देना है। ये सारी चीज़ें जो इधर पे दिया है ना पार्ट्स, ये सारी चीज़ें भी हमें ड्राइंग में दिखाया हुआ है। तो हमें इसको चलिए सॉल्व करते हैं। एग्ज़ाम में इतना लंबा क्वेश्चन नहीं आता है, पार्ट ही कुछ कुछ पार्ट पूछता है, जैसे ब्रिक वर्क पूछ लेगा, अर्थ वर्क पूछ लेगा, कंक्रीट पूछ लेगा, ठीक है। तो इस टाइप के पूरा नहीं हमें, जैसे या तो ब्रिक वर्क या पॉइंटिंग इस टाइप से पूछ लेता है। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। अब तो चलिए हम first item earth work in excavation, इसमें दो पार्ट है हमारा, एबटमेंट और विंग वॉल, जैसा कि हम कंपोनेंट्स में देखे थे। तो देखिए आपको ये दिख रहा है, ये जो है ये लेंथ वाइज जो है ये हमारा एबटमेंट है, और ये, ये इधर के जो किनारे किनारे वाले हैं ये हमारा क्या है, विंग वॉल। तो हम सबसे पहले एबटमेंट दो नंबर, एक ये और एक ये इस साइड वाला, एक ये और एक ये, दो हो गए, दो नंबर हमारा एबटमेंट। इसका लेंथ है पाँच दस। अर्थ वर्क की बात हो रही है तो ये अर्थ वर्क देखिए यहाँ पर ये यहाँ से यहाँ तक है चार अस्सी है, ये दिख रहा है चार अस्सी, ठीक है। तो चार अस्सी ये और पंद्रह सेंटीमीटर इधर का और पंद्रह सेंटीमीटर इधर का, ठीक है। तो ये हमारा चार अस्सी प्लस पंद्रह प्लस पंद्रह पाँच दस हो गया। ब्रिड्थ सत्तर, यहाँ पर ये दिख रहा है बाहर से बाहर सत्तर। वैसे अगर ये, ये ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि चालीस पंद्रह इधर का पंद्रह इधर का, तो सत्तर ये ब्रिड्थ और हाइट जो है साठ। तो ये हमारा ग्राउंड लेवल है, ठीक है। हाइट की यदि बात होगी तो हम या तो इस ड्राइंग में दिखेगा या तो फिर इसमें दिखेगा, ठीक है। और यदि हम टॉप से लेंथ और ब्रिड्थ की बात होगी तो हम इससे मिल जाएगा इस वाले बीच, इस वाले ड्राइंग से। तो हमारा जो है यहाँ पर ये ग्राउंड लेवल है तो थर्टी ये और ये थर्टी, तो ओवरऑल सिक्सटी हो गया। इसी प्रकार विंग वॉल एक दो तीन चार, तो फोर विंग वॉल हैं। इसकी लेंथ एक बीस ये दिया हुआ है, क्योंकि हम इतना चौड़ाई यहाँ से ये इतनी चौड़ाई तक तो हम अर्थ वर्क कर लिए हैं यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद बचा हुआ है इस साइड वाला, तो एक बीस इधर का हम ले लिए, ये सत्तर इसकी भी विड्थ होगी, यहाँ से बाहर से बाहर सत्तर है, और साठ सेंटीमीटर हाइट यहाँ से हमें दिख ही रहा है। तो हमारा ये अर्थवर्क हो गया। सेकंड नंबर है सीमेंट कंक्रीट एक तीन छः का। हम जहाँ जहाँ अर्थवर्क करते हैं वहाँ वहाँ पीसीसी करते हैं, हम पहले भी कई क्वेश्चन में बता चुके हैं। तो जितना देखिए जितना हमारा ऊपर में लेंथ ब्रिड्थ है, लेंथ ब्रिड्थ वही है इधर का, और सिर्फ हाइट जो है जहाँ सिक्सटी था वहाँ थर्टी, तो ये थर्टी हम नीचे पीसीसी किए हैं, तो ये हमारा थर्टी सेंटीमीटर दोनों में पीसीसी हो जाएगा, ये हो गया, ठीक है। हमारे दो आइटम हो गए हैं। ऐसे ही पार्ट बाई पार्ट हो सकता है, इतना ही दो, दो ही पार्ट पूछे हमें क्वेश्चन में। तो अब हम नेक्स्ट देखेंगे first class brick work in एक चार सीमेंट मोर्टार एबटमेंट में है। तो दो नंबर हमारे दो एबटमेंट है, तो इसका लेंथ जो है चार अस्सी। ये देखिए ब्रिक वर्क जो शेडेड पोर्शन दिख रहा है ना, ये ब्रिक वर्क है। तो ये शेडेड पोर्शन यहाँ से यहाँ तक का कितना है, चार अस्सी लंबाई दिया हुआ है, चार अस्सी, और इसकी चौड़ाई जो है ब्रिड्थ चालीस सेंटीमीटर दिख रहा हमें, तो ये फोर्टी सेंटीमीटर ब्रिड्थ हो गया। इसके बाद जो है हमारा ये एबटमेंट की हाइट, जो हमारा ब्रिक वर्क है ना, इसकी हाइट, तो इसकी हाइट देख रहे हैं हम यहाँ से लेकर के, यहाँ से ब्रिक वर्क हमारा शुरू हुआ है तो अभी यहाँ तक है, ठीक है। तो हमारा ये जो ब्रिक वर्क है यहाँ से यहाँ तक जो शेडेड पोर्शन है, तो ये एक मीटर, ये बीस सेंटीमीटर मोटा हमारा स्लैब है, तो एक बीस हुआ और तीस सेंटीमीटर यहाँ से ये नीचे है, तो हमारा कितना हो गया ये एक पचास, एक तीस और बीस पचास। तो ये यहाँ पर मैंने लिखा भी है छोटा छोटा, सौ प्लस तीस प्लस बीस, तो एक पचास ये हो गया, क्वांटिटी आ गई। नेक्स्ट है विंग वॉल, तो विंग वॉल हमारे कितने हैं, एक दो तीन चार, तो चार नंबर विंग वॉल हो गया। लेंथ इसकी कितनी है, यहाँ से यहाँ तक एक बीस है, लेकिन हमें ब्रिक वर्क यहीं तक कैलकुलेट करना है, ये दिख रहा है। तो इधर पे जितना हमारा ये पंद्रह सेंटीमीटर क्या है बाहर है, तो यहाँ से पंद्रह सेंटीमीटर अंदर भी जाएंगे, यानी हम वही बात हो गई, यहाँ से हमने निकाल लिया है, यहाँ से यहाँ तक का एक बीस है, तो एक बीस लेंथ हो गया, चालीस वॉल की विड्थ है ही ब्रिड्थ। इसके बाद हाइट इसका भी उतना ही होगा, ये पूरा ये एक साथ स्ट्रक्चर बन रहा है, ठीक है। तो जितनी हाइट इसकी होगी एबटमेंट की, उतना ही विंग वॉल की होगी। इसके बाद हम पैराफिट कर्व तक का पहले निकालेंगे, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर ये दिख रहा है पैराफिट यहाँ से शुरू है हमारा, ठीक है। ये हमारा स्लैब का टॉप हुआ, इसके बाद यहाँ से यहाँ तक का ये पैराफिट में आएगा। तो पहले यहाँ से लेकर के ये कर्व वाले पोर्शन तक, यहाँ से मुड़ा हुआ है, यहाँ से यहाँ इधर वाला जो थिकनेस है ना, इसकी जो यहाँ की ब्रिड्थ है, ये वाली ब्रिड्थ जो है नीचे जो हमारा है ना ब्रिक वर्क उतना ही है, लेकिन आगे ऊपर चल करके दस सेंटीमीटर कम हो गया है, यानी यहाँ से यहाँ तक का चालीस सेंटीमीटर ब्रिड्थ है। ये देखिए पैराफिट्स अप टू कर्व, तो इसका चालीस लिए हैं और कर्व के ऊपर का जो है तीस सेंटीमीटर ब्रिड्थ है। तो इसका पैराफिट जो ऊपर की ओर है चार सत्तर, इसकी लंबाई देखिए कैसे है, ये हमारा यहाँ से टोटल जो यही ना पैराफिट है हमारा, ठीक है। तो पैराफिट जो है हमारा ये टोटल दस सेंटीमीटर इधर दस सेंटीमीटर इधर, ऊपर में क्या है कोपिंग हुआ है, प्रोजेक्शन है। तो ये चार नब्बे में से बीस इधर, दस इधर का और दस इधर का कम हो गया तो चार सत्तर हुआ। ये चार सत्तर लेंथ है अप टू इसका, और जो है इसकी चालीस सेंटीमीटर इसका ब्रेड्थ है, और जो हाइट है ये तीस है। और तीस कैसे है ये दिख रहा है यहाँ से, यहाँ से यहाँ तक ये बीस है, और इसके बाद जो है दस सेंटीमीटर मोटा यहाँ पर क्या किया गया है, ये वियरिंग कोट जो है, ठीक है, ये वियरिंग कोट कोट का भी यहाँ पर हम दस सेंटीमीटर इसमें इंक्लूड करेंगे। ये हमारा स्लैब है, स्लैब के बाद दस सेंटीमीटर और पीसीसी किए हुए हैं, तो हमारा जो है वियरिंग कोट ताकि जल्दी ख़राब ना हो, हमारा स्लैब पे डायरेक्ट वियरिंग ना हो, घर्षण ना हो, जिसने तो हमारा स्लैब ख़राब हो जाएगा। तो उसके ऊपर हम 10 सेंटीमीटर मोटा एक वियरिंग कोट कास्टिंग किए हुए हैं, तो 10 सेंटीमीटर ये वाला स्लैब के ऊपर का जितना भी पोर्शन है हमारा क्या होगा, आपका पैराफिट होगा। पैराफिट तो इसमें स्लैब से ऊपर 10 सेंटीमीटर का वियरिंग कोट ये और 20 सेंटीमीटर ये, यानी इस हम कर्व तक के पोर्शन का हम निकाल लिए। अब तो ये चार सत्तर लंबाई हो गई, चालीस इसकी ब्रिक वर्क की मोटाई हो गई और इसका तीस सेंटीमीटर हाइट हो गया, ये हो गई क्वांटिटी, ठीक है। पैरापिट एवं कर्व, अब कर्व के ऊपर का पोर्शन जो है, कर्व के ऊपर का जो है हमारा चार सत्तर लंबाई उतनी ही होगी। अभी कोपिंग का अलग से निकालेंगे, ये जो कोपिंग किया हुआ है ना उसका हम अलग से निकालेंगे, इसलिए पैरापिट एवं कर्व, लेकिन पैरापिट को छोड़ करके।
ठीक है, तो ये दो नंबर दोनों साइड में होगा ना, एक ये रोड के इस तरफ में और एक उस साइड में। तो हमारा इधर पे चार सत्तर लंबाई, ब्रिड जो इसकी ब्रिड्थ है, चौड़ाई है दीवार की तीस सेंटीमीटर है और इसका हाइट या डेप्थ जो है पचास सेंटीमीटर है। तो ये पचास सेंटीमीटर कैसे है, यहाँ से यहाँ तक साठ दिख रहा है, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ साठ है तो दस सेंटीमीटर का ये कोपिंग है, ठीक है। ये देखिए इस साइड में दस सेंटीमीटर दिख रहा होगा, ये दस सेंटीमीटर का कोपिंग है, तो साठ में से दस निकल गया तो पचास सेंटीमीटर इसकी हाइट हो गई, ये ब्रिक वर्क निकल गया। इसके बाद है पैराफिट में जो कोपिंग हुआ है, तो कोपिंग हमारे दोनों साइड में हुए, हुए हैं। ये देखिए इस साइड का एक पैराफिट था, एक इस साइड का पैराफिट है, तो इसलिए दो दो हम लेके चल रहे हैं हर जगह, ठीक है। तो कोपिंग जो ही है वो ओवरऑल लेंथ कितनी हो गई, बाहर से बाहर ये चार नब्बे दिख रहा है, तो ये चार नब्बे हो गया लेंथ, और इसकी ब्रिड्थ फिर दस सेंटीमीटर ऊपर ये आगे प्रोजेक्शन है, तो तीस तो यहाँ से यहाँ तक चौड़ाई थी ही, दस सेंटीमीटर आगे बढ़ गया मतलब चालीस सेंटीमीटर ब्रिड्थ हो गया इसका। और इसकी जो ऊंचाई है ये दस सेंटीमीटर ऊंचाई है, ये यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। तो हमारी यहाँ पर क्वांटिटी आ गई किसकी, ब्रिक वर्क की। लेकिन अभी जो हमारा ये आरसीसी का स्लैब है, देखिए ये ब्रिक वर्क में काफ़ी अंदर तक घुसा हुआ है, तीस सेंटीमीटर इस साइड सपोर्ट पे है, तीस सेंटीमीटर इस साइड पे है, और ये ऐसे ही यहाँ से लेकर के यहाँ तक चल रहा है, ठीक है, यानी चार अस्सी तक लगभग है। तो इसलिए हम इसको डिडक्ट करेंगे। दो नंबर है, दोनों साइड दीवार में सपोर्ट के लिए अंदर गया हुआ है, तो चार अस टू इंटू ये चार अस्सी हमारी लंबाई है इसकी स्लैब की, जहाँ ब्रिक वर्क है ना, ब्रिक वर्क के एंड से एंड तक हमारा है आरसीसी का कास्टिंग हुआ है स्लैब का। तो हमारा ये दो नंबर चार अस्सी अंदर सपोर्ट में ब्रिड्थ कितना घुसा हुआ है तीस सेंटीमीटर, और स्लैब की मोटाई है बीस सेंटीमीटर, तो ये माइनस कर देंगे, minus zero point five seven, तो हमारी ये क्वांटिटी आ गई। अब हमारा क्या है नेक्स्ट है आरसीसी वर्क। आरसीसी वर्क में यहाँ पर जो है हमें डिटेल दिया हुआ है, रिइंफोर्समेंट का डिटेल दिया हुआ है। तो हम यहाँ पर आरसीसी वर्क पहले तो जो है निकाल लेंगे। आरसीसी वर्क स्टील के अलावा जो है इसमें इंक्लूडिंग सेंटरिंग सेंटरिंग दिया हुआ है, तो सेंटरिंग सेंटरिंग भी अलग से हम कभी-कभी निकालते हैं जैसा हमारे पास रेट अवेलेबल होता है। तो आरसीसी वर्क एक दो चार के लिए हम निकालेंगे। चार अस्सी हमारा स्लैब है, यहाँ से यहाँ तक लंबाई, और इसका विड्थ जो है दो दस डेढ़ मीटर जो है क्लियर स्पान है, तीस सेंटीमीटर इस साइड के लिए सपोर्ट और तीस सेंटीमीटर इस साइड के लिए सपोर्ट, तो तीस तीस साठ, तो डेढ़ मीटर में सिक्सटी ऐड करेंगे सिक्सटी सेंटीमीटर तो दो दस आ जाएगा। तो ये चार अस्सी दो दस ब्रिड्थ हो गया, और इसका जो हाइट या डेप्थ है स्लैब का बीस सेंटीमीटर है। तो हमारा जो ये हो जाएगा इसका मल्टीप्लाई कर देंगे चार अस्सी दो दस बाई बीस, तो इतना क्यूबिक मीटर हमारा आरसीसी आ जाएगा। इसमें अगर स्टील भी निकालना है तो स्टील भी इसमें निकाल करके दे दिया है। क्वेश्चन में जैसा बोलेगा हम वैसा करेंगे एग्जाम में। आ, तो यहाँ पर स्टील बार्स जो है इसमें डिटेल दिया हुआ है कि कितना स्पेसिंग पे कितना बार लगा हुआ है। तो ट्वेंटी एम एम बार्स दिया हुआ है, straight bars, main straight bar यहाँ पर देखिए twenty M M dia bars पंद्रह सेंटीमीटर सेंटर टू सेंटर हमें निकालना है, ठीक है। तो पंद्रह सेंटीमीटर में इधर पे दिया हुआ है एक डिटेल कि बीस सेंटीमीटर डाया बार्स तीस centimetre centre to centre alternate bent up का दिया हुआ है। इसका मतलब है कि पंद्रह सेंटीमीटर पे ओवरऑल स्पेसिंग है, लेकिन हर एक तीस तीस सेंटीमीटर पे हमारे क्रैंक हैं या फिर बेंटअप बार लगे हुए हैं। तो twenty M M dia bars, main straight bars thirty centimetre centre to centre के लिए हम स्पेसिंग निकालेंगे। ये जो हमारा है यहाँ तक मेन रिइंफोर्समेंट यही शॉर्टर स्पान में होगी ना, ऐसे ऐसे लगेंगे, ऐसे ऐसे, ठीक है, ऐसे ऐसे लगेंगे। तो हम इसके लिए हमारा ये कहाँ तक जा रहा है, ऐसे ऐसे चार अस्सी तक जा रहा है। तो चार अस्सी और स्पेसिंग कितनी है, तीस, तो इसको डिवाइड करेंगे, प्लस वन कर देंगे तो सत्रह नंबर जो है हमारा क्या होगा, मेन स्ट्रेट बार होंगे। तो सेवनटीन नंबर, इसकी लेंथ जो है, जो हमारा ओवरऑल जो स्लैब कास्टिंग का ब्रिड्थ कितना है, दो दस है, ये यहाँ पर हमने निकाला भी था, डेढ़ मीटर प्लस तीस प्लस तीस, तो दो दस आया। उसमें हम दो साइड कवर माइनस कर देंगे, टू इंटू फोर सेंटीमीटर और two into nine into hook के लिए two into nine into dia, तो ये टू इंटू नाइन यानी कि नौ दूनी अठारह और बीस एम एम, इसका जो है हम कैलकुलेट कर लेंगे तो हमारा ये two point three eight metre का एक बार आएगा। तो लेंथ एक बार की इतनी हो गई। तो इसी प्रकार सत्रह बार्स लगे हुए हैं, तो मल्टीप्लाई कर देंगे तो इतना यहाँ पर बुक में क्यूबिक मीटर दिया है, जो कि यहाँ पर क्यूबिक मीटर नहीं सीधा रनिंग मीटर है, क्योंकि हम अभी मीटर में निकाल रहे हैं कितना मीटर स्टील लग रहा है। मेन स्ट्रेट बार के बाद हमारा मेन बेंटअप बार, तो main up main bent up bar की भी स्पेसिंग कितनी हो जाएगी, तीस सेंटीमीटर। तो फोर एट्टी अपॉन में जो स्पेसिंग है ओवरऑल स्पान अपॉन में स्पेसिंग, इसमें प्लस वन नहीं करेंगे क्योंकि हम इसके पहले वाला जो मेन स्ट्रेट बार था उसमें प्लस वन कर चुके थे, तो ये सिक्सटी नंबर ऑफ बार्स होगा। और इसमें क्या है, बेंटअप हो जा रहा है, तो बेंटअप के लिए हम क्या करते हैं, जो टॉप रिइंफोर्समेंट और बॉटम रिइंफोर्समेंट, जैसे अगर ये बेंटअप बार हो रहा है तो हम ये टॉप रिइंफोर्समेंट और बॉटम रिइंफोर्समेंट इसके बीच का जो है हम लेंथ ऐड कर देते हैं। तो यही यहाँ पर लिखा हुआ है, adding one depth sixteen centimetre per for two bent ups, दो बेंटअप के लिए हम ऐड कर देते हैं। तो टोटल ट्वेंटी है हमारा टॉप और बॉटम के बीच का थिकनेस स्लैब का, तो उसमें दो सेंटीमीटर ऊपर का कवर, दो सेंटीमीटर नीचे का कवर, तो चार सेंटीमीटर माइनस करके हम इसको ऐड कर दे रहे हैं। तो जो लेंथ आई थी वहाँ पर उसमें सिक्सटीन सेंटीमीटर हम ऐड कर दिए तो हमारा टू पॉइंट फाइव फोर आ गया। इसी प्रकार सिक्सटीन नंबर ऑफ़ बार हैं तो मल्टीप्लाई कर दिए तो हमारा आ गया कितना, forty point six four metre जो है हमारा इतने मीटर सरिया लगेगी, स्टील लगेगा। उसमें जो है हमारा एक मीटर का इतना वजन होता है टू पॉइंट फोर सेवन, तो इसमें हम मल्टीप्लाई कर दिए तो हमारा इतना किलो आ गया स्टील। इसके बाद हम किसके लिए निकालेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन बार के लिए। तो डिस्ट्रीब्यूशन बार जो है हमारा ये 25 सेंटीमीटर सेंटर टू सेंटर दिया हुआ है, ये यहाँ पर लिखा हुआ है distribution bars ten M M dia 25 centimetre centre to centre. तो जो है हमारे यहाँ पर लगेंगे कितने, इसके लिए भी हम स्पेसिंग निकाल सकते हैं। हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन स्टील है वो हमारा ऐसे ऐसे चलेगा, ठीक है। तो ये लॉन्गर स्पान पे इस डायरेक्शन में चलेगा। तो हमारा यहाँ से यहाँ तक का कितना था, दो दस, तो यहाँ पर दो दस डिवाइडेड बाई पच्चीस जो स्पेसिंग दिया हुआ है, इससे हम डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना आएगा, यहाँ पर जैसे पच्चीस अट्ठे दो सौ हो जाएगा, तो एट पॉइंट कुछ कुछ आ रहा है, तो प्लस वन करके नाइन नंबर आप बार ये हो जाएँगे। लेंथ इसमें फिर उसी प्रकार निकलेगा, जितना ओवरऑल हमारा स्लैब का लेंथ है उसमें दो इंड कवर माइनस करेंगे और दो हुक ऐड करेंगे। यहाँ पर बुक में लिखा हुआ है थ्री हुक, तो यहाँ पर थ्री हुक, क्योंकि हम लैब तो देंगे नहीं, अगर लैब देंगे तो हमें फिर फोर हुक करना पड़ेगा, थ्री थ्री हुक का यहाँ पर कोई सेंस नहीं है। तो हम इसमें देखिए यहाँ पर जो मल्टीप्लाई किया बाद में two into nine into dia होता है, तो दो गुणे नौ अठारह और डाया बार जो है यहाँ पर लिया हुआ है, तो जो लेंथ है इसकी यहाँ पर फोर पॉइंट नाइन जीरो आ गई। इसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन टॉप बार्स, ये तो नीचे का हुआ, जहाँ पर क्रैंक करते हैं वहाँ पर ऊपर में भी हम जो है प्रोवाइड करते हैं, जैसे यहाँ पर दो इस साइड में दो इस साइड में करेंगे। ये बुक में डायरेक्ट यूज़ कर लिया है, इसे हम चाहें तो जो एल वाई सिक्स या फिर एल वाई फोर से लेकर के एल वाई सिक्स के बीच का जो हमारा क्रैंक होता है ना, उसके बीच का जो हम इसको जब क्रैंक वाली लेंथ निकालेंगे तो वो लगभग स्पेसिंग के डबल चालीस पचास के आसपास ही आता है। तो एक साइड में जो है दो और दूसरे साइड में दो, तो ये चार नंबर आप बार हो गए, लेंथ इसकी भी उतनी ही होगी। तो इस तरह से हमारा ये लेंथ हुआ और ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू एक मीटर का होता है, तो हमारा ये दस ten M M dia steel का जो वेट है इतना हुआ, ठीक है। टोटल स्टील हमारा जो टेन एम एम का इतना था और ट्वेंटी एम एम और टेन एम एम दोनों का मिला करके two thirty nine point eight one K G यानी कि two point three nine eight quintal आ गया। अब नेक्स्ट है सीमेंट कंक्रीट का जो ऊपर में वेयरिंग कोट लगा हुआ है, ठीक है। ऊपर में हमने यहाँ पर जो स्लैब कास्टिंग है ना, इसके ऊपर में हम यहाँ से लेकर के लगभग इससे इससे थोड़ा ज़्यादा स्पान में यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो है हम वेयरिंग कोट करेंगे, ताकि जो घर्षण वगैरह, जो गाड़ियों के चलने से घर्षण वगैरह होगा वो डायरेक्ट हमारे स्लैब पे नहीं होना चाहिए, तो हमारा स्लैब बहुत जल्दी कमज़ोर हो जाएगा। तो जो घर्षण वगैरह होंगे पहिया की वजह से, उसके लिए हम अलग से दस सेंटीमीटर मोटा वेयरिंग कोट डाल रहे हैं। तो हमारा यहाँ पर जो लेंथ है वो हमारी लेंथ कितनी होगी, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक टोटल, ये तो बाहर से बाहर हो गया हमारा ये चार अस्सी, तो चालीस सेंटीमीटर इधर की दीवार और चालीस सेंटीमीटर इधर की दीवार माइनस कर दिए तो अंदर से अंदर जो है हमारा कितना हुआ, ये अंदर से अंदर, ये अंदर से अंदर कितना है चालीस इधर का चालीस इधर का, अस्सी माइनस कर देंगे चार अस्सी में तो चार ये हुआ, और जो इसका दो तीस जो ब्रिड्थ है यानी ये लंबाई हो गई। अब जो चौड़ाई है हमारी इस स्लैब से थोड़ा सा ज़्यादा होगी, तो कितना ज़्यादा होगी देखिए डेढ़ मीटर तो ये अंदर से अंदर है ही क्लियर स्पान, ठीक है, डेढ़ मीटर ये, और हमारा जो है यहाँ पर डेढ़ मीटर के बाद चालीस सेंटीमीटर इस साइड की दीवार और चालीस सेंटीमीटर की इस साइड की दीवार, तो हमारा डेढ़ मीटर और चालीस तो एक नब्बे और फिर चालीस तो दो तीस हो गया, ये हमारी दो तीस, और इसका मोटाई जो है हमारा दस सेंटीमीटर है ही, तो इसको हम जो है इतना क्यूबिक मीटर हमारा सीमेंट कंक्रीट का वेयरिंग कोट आ जाएगा। अब नेक्स्ट है सीमेंट पॉइंटिंग, तो सीमेंट पॉइंटिंग अपन नेक्स्ट पार्ट में करेंगे, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। Thank you.